नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर एक फेक आईडी को लेकर, यानी कि एक Fake Account को लेकर। ऐसे में आप भी जानते हैं कि कई बार ये भी होता है कि एक लड़के द्वारा एक लड़की के नाम के ऊपर कोई भी एक झूठी आईडी बनाई जाती है, यानी कि फेक आईडी बनाई जाती है उस लड़की की फोटोज़ यूज़ करके, उस लड़की की इन्फॉर्मेशन यूज़ करके। और ऐसे में कई बार तो ये भी होता है कि एक लड़की द्वारा ही एक लड़के की एक फेक आईडी बनाई जाती है और ऐसे में उसके फ्रेंड्स को, उसके रिलेटिव को या फिर किसी भी एक थर्ड पर्सन को परेशान किया जाता है। तो चलिए आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि मान लो कि आपके नाम के ऊपर अगर किसी भी पर्सन ने एक फेक आईडी बना रखी है एक किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो ऐसे में आप उस पर्सन के खिलाफ में एक कैसे पुलिस कंप्लेंट फाइल करवा सकते हैं और इसी के साथ साथ उस व्यक्ति को जेल तक कैसे पहुंचवा सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो के अंदर हम डिटेल के अंदर समझेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझिए कि इंडिया के अंदर जब भी कोई भी पर्सन किसी भी सेकंड पर्सन के नाम के ऊपर कोई भी एक फेक आईडी बनाता है, एक Fake Account बनाता है, तो ऐसे में वो व्यक्ति जो है उसकी एक फंडामेंटल राइट जिसका नाम है राइट टू प्राइवेसी, उस चीज़ को वायलेट कर रहा है। और ऐसे में अगर वो पर्सन जो है उस आईडी के अगेंस्ट में कोई भी एक पुलिस कंप्लेंट फाइल करे तो ऐसे में जो भी व्यक्ति जो है उस आईडी को यूज़ कर रहा है उसे जेल तक जाना पड़ सकता है। तो चलिए इस चीज़ को एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। मान लो कि किसी भी लड़के ने एक लड़की के नाम के ऊपर कोई भी एक फेक आईडी बनाई फेसबुक के ऊपर, और ऐसे में उस लड़के ने उस लड़की की फोटोज़ का इस्तेमाल किया, उसकी एक पर्सनल इन्फॉर्मेशन का यूज़ किया, और ऐसे में फेक आईडी बनने के बाद अगर वो लड़का उस आईडी से किसी भी एक उसके फ्रेंड्स को, उसके रिलेटिव्स को या फिर किसी भी एक अननोन पर्सन को कुछ इस तरह के मैसेज करता है जिससे कि उस लड़की की जो है इमेज खराब हो सकती है, तो उस चीज़ के अंदर उस पर्सन के अगेंस्ट में आईटी एक्ट के अंदर सेक्शन 66 डी और साथ ही साथ आईपीसी के अंदर 419 के अंदर एक कार्रवाई की जा सकती है। और ऐसे में मान लो कि अगर उसकी आईडी से, लड़की की आईडी से किसी भी एक सेकंड पर्सन को परेशान किया जा रहा है, तो उस चीज़ के अंदर उस पर्सन के अगेंस्ट में एक सेक्शन 509 आईपीसी के अंदर भी कार्रवाई की जा सकती है। और इस चीज़ के अंदर उस व्यक्ति को कम से कम तीन साल के लिए जेल भी जाना पड़ सकता है और इसी के साथ साथ उस व्यक्ति को एक लाख रुपए का फाइन भी देना पड़ सकता है। और ऐसे में मान लो कि यही नहीं कि एक लड़का ही जो है एक लड़की के नाम के ऊपर एक फेक आईडी बनाए तभी उस लड़के को ही पकड़ा जा सकता है, लेकिन इस चीज़ के अंदर आप ये समझ लीजिए कि अगर कोई भी एक लड़की भी एक लड़के के नाम के ऊपर कोई भी एक फेक आईडी बनाती है तो इस चीज़ के अंदर एक लड़की को एक छूट नहीं दे रखी, बल्कि ये भी बोल रखा है कि एक लड़की के अगेंस्ट में भी कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। लेकिन ऐसे में आप ये समझो कि अगर कोई भी लड़का एक लड़की की कोई भी एक गलत फोटोज़ को उस फेक आईडी के ऊपर एक पब्लिश करता है या फिर किसी भी एक सेकंड पर्सन के साथ शेयर तक करता है, तो ऐसे में फिर उस व्यक्ति के ऊपर आईटी एक्ट के अंदर सेक्शन 67 के अंदर कार्रवाई की जा सकती है, जिसके अंदर उस लड़के को सबसे पहली बार क्राइम करने के ऊपर तीन साल तक की सज़ा हो सकती है। और ऐसे में दूसरी बार क्राइम करने के ऊपर ऐसा ही तो फिर उस व्यक्ति को कम से कम पाँच साल तक की जेल हो सकती है और इसी के साथ साथ उस व्यक्ति को भरना पड़ सकता है दस लाख रुपए का फाइन। और ऐसे में कई बार ये भी देखा जाता है कि एक पर्सन जो है किसी भी सामने वाले पर्सन की एक आईडी के पासवर्ड को चुरा कर या फिर उसकी आईडी के पासवर्ड को हैक कर कर किसी भी सामने वाले पर्सन से उसकी आईडी से बातें करता है या फिर किसी भी चीज़ों को शेयर करता है, तो उस चीज़ के अंदर फिर उस व्यक्ति को आईटी एक्ट के अंदर सेक्शन 66 सी के अंदर कार्रवाई की जा सकती है और ऐसे में फिर उस व्यक्ति को कम से कम तीन साल के लिए जेल में भी जाना पड़ सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि अगर आपको भी पता लगता है कि अगर आपके नाम के ऊपर किसी भी पर्सन ने एक फेक आईडी बना रखी है तो आपने उस चीज़ की कंप्लेंट कैसे करवानी है। देखिए, ऐसे में अगर आपके साथ भी ऐसी कोई भी चीज़ होती है तो इंडिया के अंदर अगर आप किसी भी स्टेट के अंदर रहते हैं तो आप अपने पास वाले इलाके के किसी भी एक पुलिस स्टेशन के अंदर जा सकते हैं और ऐसे में कोई भी पुलिस स्टेशन जो है आपकी ये कंप्लेंट लिखने से मना नहीं कर सकता, यानी कि आपकी कंप्लेंट फाइल करने से रिफ्यूज़ नहीं कर सकता। लेकिन इस चीज़ के अंदर काफ़ी स्टेटों ने अपने इलाके के अंदर, अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक साइबर सेल खोल रखे हैं और ऐसे में ये जितने भी साइबर सेल होते हैं वो इसी तरह की कंप्लेंट से डील करते हैं। तो इस चीज़ के अंदर अगर आपके भी स्टेट के अंदर, अगर आपके भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर कोई भी एक साइबर सेल है तो उस चीज़ के अंदर आपको फिर साइबर सेल के अंदर जाना है अपनी कंप्लेंट लेकर और फिर वहां जाकर आप एक फेक आईडी के अगेंस्ट में कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। लेकिन इस चीज़ के अंदर अगर मान लो कि आपको किसी भी एक साइबर सेल के अंदर नहीं जाना, आपको एक पुलिस स्टेशन के अंदर नहीं जाना, तो उस चीज़ के अंदर आप ये कर सकते हैं कि एक ऑनलाइन पोर्टल है जिसका नाम है एक cyber crimes dot government dot in. तो ऐसे में आपके पास ये भी चॉइस है कि आप इस वेबसाइट के ऊपर एक ऑनलाइन कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं और ऐसे में उसके बाद कोई भी एक पुलिस ऑफिसर जो है आपसे कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। और ऐसे में जब भी आप उस फेक आईडी के अगेंस्ट में कोई भी कंप्लेंट लिखवाने जाएं तो अपने साथ कोई ना कोई एक सबूत ले जाएं, यानी कि एक एविडेंस ले जाएं। उस चीज़ के अंदर आप ये कर सकते हैं कि उस आईडी का एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अपने फ़ोन के ऊपर, उस चीज़ को लेके जा सकते हैं, या फिर अगर उस फेक आईडी से किसी भी अननोन पर्सन ने यानी कि आपके किसी भी जानकार ने बात करी है तो उस चीज़ के अंदर उस चैटिंग का स्क्रीनशॉट लेके जा सकते हैं। और ऐसे में मान लो कि अगर आपको भी किसी भी पर्सन के ऊपर एक शक है कि उसी पर्सन ने आपके नाम के ऊपर कोई भी एक फेक आईडी बनाई है, फेक अकाउंट बनाया है किसी भी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो ऐसे में उस कंप्लेंट कॉपी के अंदर आप उस पर्सन का भी नाम लिखवा सकते हैं। उसके बाद पुलिस जो है अपने तरीके से इन्वेस्टिगेट करेगी। लेकिन ऐसे में अगर कोई भी पुलिस स्टेशन आपकी कंप्लेंट को फाइल नहीं करता है तो उस चीज़ के अंदर आप ये कर सकते हैं कि आप अपने इलाके के एक एसएसपी को एक लेटर लिख सकते हैं एक रिटर्न के अंदर कि आपकी कंप्लेंट क्या है, या फिर आप अपने इलाके के एक डीसीपी को कंप्लेंट लिख सकते हैं। लेकिन इस चीज़ के अंदर अगर मान लो कि आपकी तब भी एक कंप्लेंट फाइल नहीं की जा रही तो उस चीज़ के अंदर आप अपने इलाके के एक जुडिशियल मजिस्ट्रेट को कंप्लेंट लिख सकते हैं अपने केस के सारे के सारे फैक्ट्स बताते हुए। लेकिन इस चीज़ के अंदर आपको ये भी होगा कि सोशल मीडिया के ऊपर तो इतनी सारी फेक IDs बनी हुई है, इतने सारे फेक अकाउंट बने हुए हैं, तो ऐसे में तब भी वो सारे के सारे फेक अकाउंट चल रहे हैं और ऐसे में उन लोगों के ऊपर कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा अभी तक। तो ऐसे में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जब तक आप एक पुलिस ऑफिसर के सामने वो सारी चीज़ें नहीं लाएंगे तो उन्हें कैसे पता लगेगा कि वो एक आईडी चलाई जा रही है उस पर्सन के नाम के ऊपर, आपके ही नाम के ऊपर कोई भी सेकंड पर्सन द्वारा एक फेक आईडी चलाई जा रही है। तो इस चीज़ के अंदर सबसे पहला स्टेप आप ही को लेना है कि आपको एक कंप्लेंट लिखनी है और उसके बाद एक पुलिस ऑफिसर द्वारा स्टेप लिया जाता है। और ऐसे में मैंने तो आपको अब ये भी बता दिया है कि अगर कोई भी पुलिस ऑफिसर अगर आपकी कंप्लेंट नहीं लिखता तो फिर आपको क्या करना है। तो चलिए, अगर आपको भी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। धन्यवाद।